दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सभी अपने फोन में Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter या फिर YouTube जरूर से चलाते होंगे। अगर आप अपने फोन में इनमें से कोई सी भी एप्लीकेशन चलाते हैं ना, तो आप सभी अपने दोस्तों के साथ चैटिंग करने के लिए सबसे पहले आप अपने फोन में कीबोर्ड को जरूर से ओपन करते होंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी अपने फोन में जब भी टाइपिंग कर सकते हैं जब आप अपने फोन में कीबोर्ड को ओपन करेंगे। और हम सभी के फोन में जो भी कीबोर्ड होता है ना, चाहे आपके पास कोई सा भी फोन हो, हम सभी के फोन में कीबोर्ड जरूर से होता है। और कीबोर्ड हमारे फोन में देखने में काफी ज्यादा सिंपल लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन का जो कीबोर्ड है वो देखने में काफी ज्यादा सिंपल लग रहा है। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे बताऊंगा, एक ऐसी सेटिंग के बारे बताऊंगा जिस सेटिंग को करके सिर्फ एक क्लिक में आप अपने नॉर्मल से कीबोर्ड को ना आरजीबी वाला यानी कलरफुल कीबोर्ड बदल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन का जो कीबोर्ड है यहाँ पर पूरी तरह से कलरफुल हो चुका है, आरजीबी हो चुका है। तो इस प्रकार की सेटिंग अगर आप भी अपने फोन के कीबोर्ड में करना चाहते हैं और आप भी अपने फोन के कीबोर्ड को कलरफुल करना चाहते हैं, आरजीबी करना चाहते हैं ना, ताकि जब भी आपके फोन के कीबोर्ड को आपका कोई भी दोस्त देखे तो पूरी तरीके से देख के चौंक जाए। तो इस सेटिंग को अगर आप अपने फोन में करना चाहते हैं तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को भी जरूर से SUBSCRIBE कर लीजिए। इसके बगल में आप सभी को इस घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आपको सेट कर लेना है। फिर आपको नीचे आके एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना नाइस कीबोर्ड, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको नाइस कीबोर्ड लिख देना है और जैसे ही यहाँ पर आप नाइस कीबोर्ड लिख देंगे ना तो आप सभी को लिख के सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कौन सी एप्लीकेशन है जिसकी मदद से आप अपने किसी भी नॉर्मल से कीबोर्ड को ना पूरी तरीके से आरजीबी कीबोर्ड में बदल सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आप जिस भी एप्लीकेशन में जाएंगे ना, इस कीबोर्ड की मदद से आसानी से आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो अगर ये वाला कीबोर्ड अगर आप अपने फोन में लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आप सभी को अपने फोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। काफी कमाल की एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन में आपको काफी कमाल कमाल के थीम भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने फोन के नॉर्मल से कीबोर्ड को ना इन सारे थीम में पूरी तरह से बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। मैंने ये वाला लगाया है तो आप अपनी मर्जी से कोई सा भी यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको काफी प्रकार के यहाँ पर थीम देखने को मिल जाते हैं। जैसे आपको ये वाला अच्छा लग रहा है तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड थीम कर लेना है, ठीक है। जैसे आप डाउनलोड थीम कर लेंगे तो यहाँ पर आपकी जो थीम है अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर ये जो थीम है आपके फोन में सेट हो जाएगी। उसके बाद जब भी आप अपने फोन में व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, फिर कोई भी दूसरी एप्लीकेशन हो गया ना, जब भी यूज करेंगे तो ये जो कीबोर्ड है इसी प्रकार से आपके फोन में चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर आप इसके फॉन्ट को भी चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग के बटन पर क्लिक करना है, फिर आपको सेटिंग में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फॉन्ट कीबोर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको हजारों प्रकार के दूसरे दूसरे स्टाइल देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर मैं इस वाले पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर बैक जाऊंगा ना तो हमारे थीम का जो यहाँ पर फॉन्ट है वो भी इस तरीके से चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो कीबोर्ड है आप अपने फोन में लगा सकते हैं और अपने दोस्तों को चौंका सकते हैं। Thank you.